तो कैसे हम सब आई होप यह बैल आज मैं बात करूंगा कलाकार एक आर्टिस्ट के बारे में जो कलाकार होता है उसका मलब हर इनसान का बच्पन से ही किसी ना किसी चीज में अपनी रुच्ची होती है एक जो है जिसम पाटिकुलर सब्जेक्ट बोलते हैं हम उसमें कह सकते हैं सबका अपना अपना एक अलग अलग चीजों में होनर होता है जो अच्छी तरीके से कर लेते हैं तो एक आर्टिस नहीं होतластig अज competendo थो INTERP तो मतलब सबका अपना अपना प्रोफेशन होता है जिसको बैतर तरीके से कर पाते हैं और जो कलागार जो होता है उसका ऐसा नहीं होता कि वो जो एक ही चीज में पार्टिस्पेट कर सकता है बस अपनी अपनी सब की रूच्छी होती है अपनी पेंटिंस वगरा करता रहता हूं तो आज मैं गीत गाना चाहूंगा राष्ट बक्ति भीत आज मेरे थोड़ा मन हुआ तो जो है आज मैं गीत गाने के ज्यादा मूर में हूं तो कोई नहीं हम आज गीत गाते हैं फिर देखने हैं कैसे लगता है मैंड को अपना मन को हमाया खुशी देनी है हमाया खुद को खुद से एक सैटिस्वाइड होना है खुद के मन को खुद के अंदर की आत्मा को खुश रखना है तो कोई भी एक्टिविटी हो अच्छे से करो कूँ मैं जो है शुरू करता हूँ एक राष्ट बक्ति गीत कहीं परवत जुके भ नहीं जुकती जवानी है नहीं रुकती रवानी है नहीं जुकती जवानी है नहीं रुकती रवानी है गुरू गोविंद के बचे उमर में थे अभी कचे मगर थे सिंग के बचे धरम इमान के सचे गरज कर पूल उठेते यों वो सिंग मुक खोल उठेते यों नहीं हम जुक नहीं सकते हमें निज देश प्यारा है तदश मेश प्यारा है शिरी गुरू ग्रंत प्यारा है हमेन जी देश प्यारा है पिता दश मेश प्यारा है शरी गुरु ग्रंत प्यारा है जोर जोर से बोला पते सिंग शोर से बोला रखो इटे भरो गारे चुनो दीवार हत्यारे निकलती सांस बोलेगी हमारी लाश बोलेगी यही दीवार बोलेगी हजारो बार बोलेगी हमारे देश की जैहो शरी गुरु ग्रंत की जैहो हमारे देश की जैहो शरी गुरु ग्रंत की जैहो कहीं परवत जुके भी है कहीं दरिया रुकी भी है नहीं जुकती चवानी है नहीं रुकती रवानी है बड़िया से मिलते है नेक्स्ट वीडियो में पर